Hello friends, Namaskar तो परसो मैंने एक वीडियो अपने यूटूब चैनल पे अफलोड किया जो TubeBuddy एप के बारे ने परसो हुआ ऐसा था कि Google Play Store से TubeBuddy एप गाइब हो गया था TubeBuddy एप को Google Play Store में सर्च करने पर नहीं आ रहा था तो मैं इसको ले करके परसों दीन में एक वीडियो क्रियेट किया और अपने यूटूब चैनल पे अफलोड कर था तो उस पे काफी लोगों का कॉमेंट आने लगा कि मैं भी Google Play Store में TubeBuddy को सर्च कर रहा हूं तो नहीं आ रहा है और उसी सामयाने परसों सामको TubeBuddy सपोर्ट टीम का मेरे वीडियो पे कॉमेंट आया मेरे उस वीडियो पे कॉमेंट किया तो कॉमेंट क्या किये और मैं पढ़के आप लोग को सुना देता हूं और अस्किन पे भी लगा देता हूं आप चाहें तो उसे बाद में पर सकते हूं तो उन्होंने लिखा था Hi Pirmoy, we are aware of this issue and are working hard to get our mobile app back on the Google Play Store we apologize for any incovance this may have cause and appreciate your presence we will have this resolved soon and keep everyone updated as soon as it's back online thanks for your understanding huge body support तो इस कोमेंट के थूरू उन्होंने साफ साफ बता दिया सब कुछ किलियर कर दिया कि मेरे mobile app में कुछ काम चल रहा है सब कुछ सही हो जाने के बाद फिर से आपको Google Play Store पे मेरा app मिल जाएगा वहां से आप easily download कर सकते हैं देन इंस्टाल करके काम कर सकते हैं आगे उन्होंने मुझे थैंक्स भी बोला आगे काफी लोगों का कॉमेंट्स आ रहा था कि मेरे Google Play Store पर भी TubeBuddy एप अबलेबल नहीं है तो जो TubeBuddy सपोर्ट टीम का मेरे वीडियो में कॉमेंट्स आया था उसे मैंने पिन भी कर दिया लेकिन फिर भी लोग कॉमेंट्स करते जा रहे थे ओ यदि पिन किये हुए कॉमेंट्स को पढ़ते तो साइद उन्हें कुछ पता चल जाता तो गुड नूज है कि TubeBuddy फिर से Google Play Store पे अवलेबल हो चुका है तो की मेरे मोवाइल में तो पहले से था मैंने केवल अनिस्टाल किया था तो वहाँ पर इंस्टाल करके आ रहा था तो मैं वीडियो इसलिए कल नहीं बनाया क्योंकि कल जब मैं उसे इंस्टाल किया तो इंस्टाल तो हो गया लेकिन YouTube से connect नहीं हो रहा था तो I think मैंने सोचा अभी कुछ काम साइड इसमें बाकी है फिर कल देखते हैं तो फिर से मैंने TubeBuddy एप को अनिस्टाल कर दिया और आज सुबा मैं Google Play Store में फिर से विजिट किया और TubeBuddy एप को सर्च किया तो वहाँ पे इंस्टाल करके आ रहा था तो मैंने उसे इंस्टाल कर लिया और आज यूटूब से अच्छी तरह कनेक्ट भी हो गया और असमुसलिक काम भी कर रहा है जैसे आपसकीन पे देख पारे हैं तो TubeBuddy एप को ले करके जिनका भी प्रोलम था वह आप Google Play Store पे जा करके TubeBuddy एप को फिर से इंस्टाल कर सकते है और अपने YouTube चैनल से कनेक्ट करके यूज कर सकते हैं आगे TubeBuddy सपोर्ट इम को भेरी भेरी थैंक्स तो आज की इस वीडियो में इतना ही था आगे ए वीडियो आपको कैसा लगा पक्का कॉमेंट कीजिएगा और यदि थोड़ा भी अच्छा लगा होगा तो लाइक और सेर भी कर दीजिएगा और जो नए हैं फिली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो आप इस वीडियो को करते हैं एंड फिर मिलते हैं नेस्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई टेक केर थैंक्यू जैहीं